नमस्कार, मैं Manas Kr. Roy और आज के इस वीडियो में हम nagvanshi शासन व्यवस्था के बारे में जानेंगे। यह topic jpsc prelims GS paper two के झारखंड के इतिहास से लिया गया है। पीटी के जीएस पेपर टू में एक प्रश्न nagvanshi शासन व्यवस्था से भी पूछा जाएगा। पिछले पीटी में भी इससे एक प्रश्न पूछा गया था। आज हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इस टॉपिक के सभी प्रमुख बिंदु पर विस्तार पूर्वक बात करेंगे, जिससे हम आसानी से प्रश्नों को हल कर सकें। नागवंश झारखंड के छोटा नागपुर क्षेत्र का एक प्राचीन और महत्वपूर्ण राजवंश था। तिरासी ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ बावन ईस्वी तक यह शासन व्यवस्था छोटा नागपुर क्षेत्र में कायम रही। इसकी गिनती विश्व में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले राजवंशों में होती है और आज भी हमें इसके धरोहर छोटा नागपुर क्षेत्र में देखने को मिलते हैं। nagvanshi शासन व्यवस्था जनजातीय स्वशासन और क्षेत्रीय राजवंश के सामंजस्य का एक बेहतरीन उदाहरण पेश करता है, यानी कि जनजातीय शासन और गैर जनजातीय शासन व्यवस्था दोनों स्वतंत्र रूप से बिना एक दूसरे को अतिव्याप्त होकर काम करती थी और यहाँ का शासन का ढांचा दोनों के आपसी समन्वय पर खड़ा था। इसकी स्थापना की बात करें तो जिस समय उत्तर पश्चिम भारत में कुषाण साम्राज्य अपने आरंभिक स्वरूप में था, ठीक उसी समय छोटा नागपुर क्षेत्र में नागवंश की स्थापना की पृष्ठभूमि तैयार हो रही थी। यहाँ मुंडाओं का आगमन हो चुका था और उनके द्वारा राज्य निर्माण की प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी थी। मुंडा जनजाति के नेता रिसा मुंडा ने सुतिया मुंडा को मुंडाओं का शासक चुना और मुंडा साम्राज्य की नींव रखी। सुतिया मुंडा ने रांची के समीप सुतियाम्बे गढ़ में अपनी राजधानी स्थापित की। आगे चलकर मुंडा साम्राज्य का नेतृत्व मदरा मुंडा के हाथों में आता है और इन्हीं मदरा मुंडा के दत्तक पुत्र फनी मुकुट राय के द्वारा nagvanshi साम्राज्य की स्थापना पहली शताब्दी में की जाती है। इस प्रकार मुंडा साम्राज्य की नींव पर nagvanshi राजवंश की स्थापना होती है। इस पूरी प्रक्रिया को हम एक फ्लो चार्ट द्वारा और अच्छे से समझ सकते हैं। पहले आते हैं रिसा मुंडा, जो मुंडा साम्राज्य के संस्थापक थे। सबसे पहला उल्लेख रिसा मुंडा का ही मिलता है। फिर आते हैं सुतिया मुंडा, जो प्रथम मुंडा शासक थे। इन्होंने नई राजधानी की स्थापना सुतियांबे में की। सुतियांबे नाम इनके नाम पर ही रखा गया। फिर आते हैं मदरा मुंडा, जो अंतिम मुंडा शासक थे, और अंत में फनी मुकुट राय, जो मदरा मुंडा के दत्तक पुत्र थे। इनके द्वारा पहले शताब्दी में नागवंश राज्य की स्थापना की जाती है। इन्हें नागवंश के आदि पुरुष के रूप में माना जाता है। नागवंश राज्य की स्थापना वर्ष को लेकर विद्वानों में एक मत नहीं है, कारण इस राजवंश का अत्यंत प्राचीन होना है। अंग्रेज अफसर जे रीड के सर्वे और सेटलमेंट रिपोर्ट के अनुसार nagvanshi राज्य की स्थापना दसवीं शताब्दी में हुई है, लेकिन nagvanshi राज्य से संबंधित कुल चार कुर्सीनामे जो हमें प्राप्त हैं, उनके अनुसार इसकी स्थापना पहली शताब्दी में ही हो चुकी थी।
ये चार कुर्सी नामे हैं। बेनीराम मेहता की नागवंशावली, महाराज दर्पनाथ शाहदेव द्वारा तैयार सत्रह सौ सतासी का कुर्सीनामा, राखलदास हलदर द्वारा तैयार कुर्सीनामा और घासीराम द्वारा नागपुरी भाषा में तैयार नागवंशावली। इन सब कुर्सीनामे के आधार पर हम राजवंश की स्थापना का वर्ष तिरासी ईस्वी को मान सकते हैं। nagvanshi राज्य के विस्तार की बात करें तो इसका विस्तार पूरे छोटा नागपुर क्षेत्र में था। वर्तमान के रांची, लोहरदगा, खूंटी, गुमला, सिमडेगा और सिंहभूम जैसे जिले इसमें सम्मिलित थे। हालांकि इसका प्रभाव क्षेत्र लगभग पूरे झारखंड में था। इसके पश्चिम में रक्सेल वंश था, जिसमें पलामू, सरगुजा, कोराम्बे तथा बरवे जैसे क्षेत्र शामिल थे। पूर्वी भाग में पंचेत राज्य था, वहीं दक्षिण में पोरहाट और क्योंझर जैसे राज्य थे। नागवंश की राजधानियों से संबंधित प्रश्न परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं। इन्होंने कुल छह स्थानों पर अपनी राजधानी स्थापित की थी। पहली राजधानी थी सुतियांबे, जो नागवंश के प्रथम शासक फनी मुकुट राय के द्वारा रांची के कांके के समीप स्थापित की गई थी। दूसरी राजधानी थी चुटिया, जिसकी स्थापना प्रताप राय द्वारा की गई। तीसरी राजधानी बनी खुखरा, जो भीमकर्ण के द्वारा स्थापित किया गया। नागवंशियों की चौथी राजधानी सोलह सौ सत्ताईस में दुर्जन साल द्वारा गुमला के दोईसा में निर्मित हुआ। सत्रह सौ बीस में एक बार फिर राजधानी को परिवर्तित किया जाता है। नई राजधानी गुमला के पालकोट में स्थापित होती है, जिसका निर्माण यदुनाथ शाह द्वारा किया जाता है। और अंत में उदय प्रतापनाथ शाहदेव द्वारा उन्नीस सौ एक में नागवंश की छठी राजधानी रांची के नज़दीक रातूगढ़ में स्थापित की जाती है। अब हम इस राजवंश के प्रमुख राजा और उनसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं को देख लेते हैं। पहला, फनी मुकुट राय। ये नागवंश के संस्थापक हैं। इन्हें आदि पुरुष की उपाधि दी गई है। इनकी राजधानी सुतियांबे थी। यहाँ इन्होंने सूर्य मंदिर का निर्माण कराया था। इनका विवाह पंचेत के गोवंशी राज परिवार में हुआ था। इनका युद्ध रक्सेल तथा क्योंझर के राजाओं से हुआ। पंचेत राजा के सहयोग से इन्होंने रक्सेल और क्योंझर राजाओं को पराजित किया था। दूसरे प्रताप राय, इनके समय में ही पहली बार राजधानी परिवर्तित होती है और अब चुटिया, जो स्वर्णरेखा नदी के किनारे स्थित है, नागवंशियों की नई राजधानी के रूप में सामने आती है। भीमकर्ण। भीमकर्ण से तीन महत्वपूर्ण घटनाएं जुड़ी हुई हैं। पहला, बरवा का युद्ध, जिसमें इन्होंने सरगुजा के रक्सेल राजा को पराजित किया और टोरी का इलाका तथा वासुदेव की मूर्ति प्राप्त की थी। दूसरा, राजधानी को चुटिया से हटाकर खुखरा में स्थापित किया। और तीसरा, भीम सागर का निर्माण करवाया। प्रताप कर्ण, ये लोधी सल्तनत के समकालीन nagvanshi राजा थे। इनसे दो महत्वपूर्ण घटनाएं जुड़ी हैं। पहला, घटवारों का विद्रोह और दूसरा, तमाड़ के राजा द्वारा बंदी बना लिया जाना। बंदी बनाए जाने पर खरवार राजा बागदेव द्वारा इनको मुक्त किया गया था।
छत्रकर्ण, इनके शासनकाल में वासुदेव राय की मूर्ति चौदह में कोरांबे में स्थापित की गई। दुर्जन साल दुर्जन साल जहांगीर के समकालीन nagvanshi राजा थे। बिहार के सूबेदार इब्राहिम खां द्वारा 1615 ईस्वी में इनको बंदी बना लिया गया और 12 वर्षों के लिए ग्वालियर के किले में कैद रखा गया। 6000 सालाना कर देने की शर्त पर इनको मुक्त कर दिया गया। इन्होंने दोईसा में नई राजधानी बनवाई। इनके द्वारा दोईसा में बनवाए गए नवरत्नगढ़ महल के अवशेष आज वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल कर लिए गए हैं। इनसे जुड़ा एक प्रश्न jpsc PT में पूछा जा चुका है। रघुनाथ शाह, इनके समय चेरो राजा मेदिनी राय का आक्रमण हुआ था और रघुनाथ शाह के शासनकाल में चुटिया में राम मंदिर तथा बोड़िया में मदन मोहन मंदिर का निर्माण हुआ था। राम शाह, इन्होंने पलामू और सिंहभूम के राजधानी जयंतगढ़ पर हमला किया था। यदुनाथ शाह, यदुनाथ शाह ने बिहार सूबेदार सर बुलंद खां के 1717 ईस्वी के आक्रमण के बाद अपनी राजधानी दोईसा से हटाकर पालकोट में स्थापित कर ली थी। श्याम सुंदर शाह, इनके शासनकाल में मराठों के आक्रमण की शुरुआत हुई। दर्पनाथ शाह, दर्पनाथ शाह के समय छोटा नागपुर में अंग्रेजों का प्रवेश होता है। कैप्टन जैकब कैमक से मिलकर ये कंपनी सरकार की अधीनता स्वीकार कर लेते हैं। और अंत में चिंतामणि शरणनाथ शाहदेव, ये नागवंश के अंतिम महाराज थे जिनका कार्यकाल 1950 से लेकर उन्नीस सौ बावन तक था। अब हम नागवंशियों द्वारा बनवाए गए कुछ महत्वपूर्ण स्मारकों के बारे में जान लेते हैं जिन्हें आज भी देखा जा सकता है। पहला है सुतियांबे गढ़। ये रांची जिले के कांके प्रखंड में पड़ता है। मुंडा और nagvanshi शासन के अवशेषों को यहाँ देखा जा सकता है, जिसमें मुड़हर पहाड़, दो प्राचीन तालाब और एक सूर्य मंदिर शामिल है। सुतियांबे में ही इंद मेला का भी आयोजन किया जाता है। दूसरा है चुटिया का राम मंदिर। रघुनाथ शाह के शासनकाल में इस मंदिर का निर्माण किया गया था। तीसरा है दोईसागढ़ का नवरत्नगढ़ किला, जो वर्तमान के गुमला जिले में पड़ता है। इसे केंद्र सरकार की ओर से संरक्षित स्मारक घोषित किया गया है। इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी शामिल किया गया है। चौथा, रांची का जगन्नाथ मंदिर। nagvanshi राजा राम शाह के चौथे पुत्र एनीनाथ शाहदेव द्वारा सोलह सौ इक्यानवे में जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किया गया। इन्होंने सतरंजी में अपनी राजधानी बनाई थी और एक गढ़ का निर्माण भी किया, जिसे आज बड़कागढ़ के नाम से जाना जाता है। इनके द्वारा बसाया गया बाजार आज का हटिया बाजार कहलाता है। और अंत में रातू राजगढ़, ये नागवंशियों की अंतिम राजधानी थी जो रांची से 9 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इसकी स्थापना महाराज उदय प्रतापनाथ शाहदेव द्वारा की गई थी। यह 1901 में बनकर तैयार हुआ। इसे लालगढ़ भी कहा जाता है। 22 एकड़ जमीन में फैले इस महल में कुल 103 कमरे हैं। नागवंशियों की इन ऐतिहासिक धरोहरों को आज भी देखा जा सकता है।
अब हम इसके प्रशासनिक स्वरूप को जान लेते हैं। nagvanshi शासन व्यवस्था छोटा नागपुर क्षेत्र में पहले से चली आ रही जनजातीय संस्थाओं जैसे मुंडा मानकी पढ़ा व्यवस्था में किसी तरह का कोई हस्तक्षेप नहीं करती थी। इन्होंने इन संस्थाओं को एक साथ मिलाकर एक विशाल राज्य का गठन किया। नागवंशियों ने पढ़ा संगठन को प्रशासन की एक इकाई के रूप में विकसित किया। पढ़ा राजा अपनी तरफ से कोई उपहार या भेंट राजा को देते थे, लेकिन ये ऐच्छिक ही होता था। किसी तरह का कोई दबाव या मांग नहीं किया जाता था। nagvanshi राजाओं द्वारा यहाँ की जनता से किसी तरह का कोई विशेष कर नहीं लिया गया। मुगलों के आने से पहले तक ये व्यवस्था कायम रही, लेकिन मुगलों के आक्रमण और मालगुजारी के दबाव के कारण nagvanshi राजाओं पर कर का बोझ बढ़ता चला गया और इन्हें जनता से कर नहीं लेने की अपनी व्यवस्था को बदलना पड़ा। अब पढ़ा संगठन के माध्यम से छोटे मोटे कर वसूलने का काम शुरू हुआ। इसके लिए nagvanshi राजाओं ने अपने प्रशासनिक संगठन में दो तरह से बदलाव किए। पहला, पढ़ा को पट्टी का नाम दे दिया गया और दूसरा, मानकियों जो पट्टी के प्रमुख थे उनको भूइहर के नाम से पुकारा जाने लगा। अब मानकियों को मालगुजारी या कर वसूलने का काम सौंपा गया। कुछ नए कर जैसे पंचा बही या हाकमी जोड़े गए, लेकिन यह व्यवस्था कभी भी एक तंत्रात्मक या निरंकुश नहीं थी। इस तरह आज हमने nagvanshi शासन व्यवस्था से जुड़े सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा की। इससे जुड़े प्रश्नों को हल करने पर यह टॉपिक पूरी तरह से तैयार हो जाएगा। अगर आपको मेरा यह प्रयास अच्छा लगा तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।